Hello everyone, you are most welcome on my YouTube channel. My name is Luxmi Shanker. SEO course में आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Crawl Budget. So Crawl Budget की क्यों ज़रूरत पड़ती है और Crawl Budget क्या होता है, इसको पूरा डिटेल में समझेंगे। Crawl Budget क्या होता है और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, इससे पहले हम लोग थोड़ा समझ रहे हैं कि कोई भी चीज़ एक्चुअली में हम लोगों का फाइनली एम क्या होता है। हमारा फाइनली एम होता है वेबसाइट के पेजेस को रैंक कराना एस ई आर पी पेज पे। तो एस ई आर पी पेज पे यदि कोई भी वेबसाइट के किसी भी वेब पेजेस को रैंक कराना है तो सबसे पहले उसकी क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग होनी मस्ट है। सो क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग वाले सेशन में मैंने पूरा डिटेल में डिस्कस किया था क्रॉलिंग क्या होती है, इंडेक्सिंग क्या होती है। तो आपको यदि कोई भी इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन देखना है तो आप क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग वाले सेशन को आप एक बार देख सकते हैं। क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग, जब कोई भी वेब पेजेस किसी भी वेब पेज पे कोई न्यू वेब पेज आता है या कोई आप मॉडिफाई करते हैं आप अपने वेब पेजेस पे, तो उस पर Googlebot या अन्य कोई भी क्रॉलर, कोई भी बॉट वो क्रॉल करने आता है, क्रॉल करता है और इंफॉर्मेशन गैदर करता है कि आपके वेबसाइट किससे रिलेटेड है और जिससे रिलेटेड होती है उसके अकॉर्डिंग उसे इंडेक्स करता है। अब हमें जब क्रॉल करने आता है तो क्रॉल क्या मतलब इन्फिनाइट करता ही रहेगा वो आपके वेबसाइट पे क्रॉल, क्या दूसरे के वेबसाइट पे नहीं जाएगा या क्या रेगुलर करता रहेगा, एवरी मतलब एवरी सेकेंड एवरी मिनट वो आपके वेबसाइट पे क्रॉल करता है या कैसे करता है, Crawl Budget क्या होता है, ये सारी चीज़ों को अब डिटेल में देखते हैं। So Crawl Budget, what is a Crawl Budget? तो Crawl Budget is the number, Crawl Budget is the number of pages Googlebot crawls and indexes on a website within a given time frame. Means कोई भी बॉट जो होता है, चाहे गूगल का बॉट हो या कोई भी क्रॉलर जब आता है तो उसके पास एक सेट timeframe होता है। ऐसा नहीं कि वो इन आपके ही वेबसाइट पे केवल वो क्रॉल और इंडेक्स करता रहेगा, उसके पास एक सेट टाइम दिया जाता है। जैसे सपोज that आपकी ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट में बहुत सारे यहाँ पे वेब पेजेज आपने बना रखे हैं, फोर फाइव पेजेज बने हुए हैं, तो इन सारे पेजेज पे क्रॉल करने के लिए उसके पास कुछ टाइम सेट होगा, चाहे वन मिनट हो, टू मिनट्स हो, जितने भी मिनट्स होंगे वो एक सेट टाइम लेकर के आता है और उसी के अकॉर्डिंग आपके वेबसाइट पे वो पेजेज को क्रॉल करता है। अब ये डिपेंड करता है कि क्या सपोज that 1 minute का वो टाइम सेट लेकर के आया आपके वेबसाइट पे और 1 मिनट के अंदर आपकी वेबसाइट के सारे पेजेस को क्रॉल नहीं कर पाया, मीन्स सपोज that यहीं तक ही क्रॉल करके तब तक उसका टाइम हो गया और वो चला जाता है, तो क्या और सारे पेजेस क्रॉल नहीं होंगे? ये भी एक क्वेश्चन आता है। दूसरा ये भी क्वेश्चन आता है कि क्या इन पेजेस पे वो दोबारा क्रॉल करने आएगा क्रॉलर या नहीं आएगा? तो ये चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले तो Crawl Budget आपको समझ में आ गया कि मतलब एक सेट गिवन ऑफ टाइम होता है बॉट के पास जिसमें उसको आपके वेबसाइट पे क्रॉल करना होता है। दूसरा, why is crawl budget important for SEO? If Google doesn't index a page, it's not going to rank for everything. So if your number of pages exceed your site's crawl budget, you are going to have pages on your site that are not indexed. तो वही मैंने बोला कि ऐसा हो सकता है कि मतलब वो जो सेट ऑफ टाइम लेकर के आए उतने timeframe के अंदर आपके वेबसाइट को पूरा क्रॉल नहीं कर पाए और वो वहीं से चला जाए। तो इसमें क्या होता है कि यदि वो आता है और एक मिनट के अंदर यहाँ तक आपकी वेबसाइट को यदि वो क्रॉल कर चुका था, तो उसके बाद क्या होता है कि दोबारा ये क्रॉलर आता है आपके वेबसाइट पे और, और भी बचे हुए पेजेस को क्रॉल करता है। बट ये डिपेंड करता है आपके सर्वर की स्पीड पे, ये डिपेंड करता है कि आपकी वेबसाइट कितना कंटिन्यूअसली अपडेट हो रही है और उसमें कितने सारे नए पेजेज आ रहे हैं, पेजेज के अंदर भी कितने न्यू अपडेशन आ रहे हैं, इन सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। मीन्स सपोज that आपकी वेबसाइट के लिए यदि 2 मिनट इनिशियली डिफाइन किया गया है Crawl Budget आपके वेबसाइट के लिए, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि जो दूसरी वेबसाइट है उसके लिए भी 2 मिनट ही होगा, इसके लिए मे बी 4 मिनट डिफाइन किया गया हो। ये किस पे डिपेंड करता है? ये डिपेंड बहुत सारे अराउंड 5-6 फैक्टर्स होते हैं। मेन फैक्टर जो होता है वो होता है आपके सर्वर की speed. Server speed in the sense, यहाँ पे सर्वर के स्पीड का क्या मतलब है? सर्वर स्पीड मीन्स यहाँ पर ये तो है नहीं कि आपके सर्वर, यहाँ पर बात होती है होस्टिंग, यानी जिससे भी आप होस्टिंग लेते हैं तो उस सर्वर की बात होती है कि सर्वर कितना क्रॉल करने देता है। क्या होता है कि जब कोई भी क्रॉलर वेबसाइट पे आता है क्रॉल करने के लिए तो वो आपके सर्वर से वेबसाइट के पेजेज को उठाता है, और जब सर्वर से वेबसाइट के पेजेज को उठाएगा तो वहाँ पर सर्वर पे लोड आता है। तो ये डिपेंड करता है कि सर्वर आपका कितना फास्ट है, क्योंकि सपोज that आपकी वेबसाइट में ये जैसे होम पेज हो गया और ये सर्विसेज के पेजेज हो गए, ये सपोज that course के पेजेज होंगे, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट पेजेज होंगे। हो सकता है कि उसी टाइम सर्विसेज वाले पेजेज को भी बहुत सारे यूज़र एक्सेस कर रहे होंगे और उसी टाइम बॉट भी आया, वो भी सर्विसेज वाले पेज को एक्सेस करना चाहेगा। तो एक्सेस इन द सेंस क्या होता है, यानी जो होस्टिंग का यहाँ पे सर्वर रखा होता है तो सर्वर के पास सारे पेजेज अपलोडेड होते हैं, सर्वर के पास सारे पेजेज होते हैं। तो जैसे ही यहाँ पे कोई भी यूज़र या कोई भी बॉट आता है और रिक्वेस्ट करता है उस पर्टिकुलर पेज को, तो यहाँ से सर्वर से उठ के यहाँ पे आता है। तो अब ये डिपेंड करता है, यूज़र भी उसी पेज को एक्सेस करना चाह रहे हैं, बॉट भी एक्सेस करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि आपका सर्वर इतना कैपेबल नहीं हो कि मतलब वो इतना फास्ट रिस्पॉन्ड कर सके, और वो हो सकता है कि स्लो हो जाए या वो इतना भी रिस्पॉन्ड ना कर पाए कि इसके यानी बॉट, बॉट क्या करता है जब क्रॉल करने आता है तो एक ही पेज को नहीं, वो नंबर ऑफ पेजेज को, बहुत सारे पेजेज को एक ही साथ क्रॉल करता है। तो जब बहुत सारे पेजेज को रिक्वेस्ट भेजता है और आपका सर्वर कैपेबल नहीं होगा तो हो सकता है कि आपका सर्वर स्लो हो जाए या डाउन हो जाता है। तो ये सिग्नल देता है Googlebot को कि आपका सर्वर इतना मतलब कैपेबल नहीं है कि वो इसको, अ, इस लोड को ले पाए। तो इसके लिए क्या होता है, इस टाइम यहाँ से Googlebot चला जाता है। उसके बाद वो वन या टू डेज तक या मे बी थ्री डेज तक वो फिर से नहीं आएगा, लेकिन नेक्स्ट टाइम फिर से आता है वो क्रॉल करने के लिए। और तब तक आप यदि सर्वर पे ध्यान दे दिए, सर्वर पे आपकी होस्टिंग मतलब होस्टिंग सर्वर सही हो गई, तो जब नेक्स्ट टाइम क्रॉल करने आएगा और ये सारे पेजेस को क्रॉल कर लेगा इजीली, तो उसका CrawlLimit जो होगा वो बढ़ भी सकता है। तो ऐसा नहीं है कि फर्स्ट टाइम यदि टू मिनट आपके वेबसाइट के लिए Crawl Budget डिफाइन हुआ था तो always it will be a two minute, ऐसा बिल्कुल नहीं है। टू मिनट से थ्री मिनट या फोर मिनट भी हो सकता है depending on your server speed. तो इस पे टोटली डिपेंड करता है। इसके बाद अब हम लोग दो टर्म को समझ लेते हैं, crawl demand and crawl rate limit.
CrawlDemand, CrawlDemand का क्या मतलब होता है? CrawlDemand is simply how much Google wants to crawl on your website. More popular pages and pages that experience significant changes will be crawled more. What does it mean? CrawlDemand का मतलब कि गूगल आपके पेजेस को कितना चाहता है क्रॉल करना, और ये टोटली डिपेंड किसके, अ, करता है? पॉपुलर पेजेज। और पॉपुलर पेजेज का मतलब क्या होता है? Authority pages. And authority pages कैसे हम लोग बनाते हैं? जब अथॉरिटी पेजेज की बात करते हैं तो अथॉरिटी पेजेज का मतलब क्या होता है? That means कि लिंकिंग, मतलब वहाँ पर आपकी इंटरनल लिंकिंग की बात करें, चाहे एक्सटर्नल लिंकिंग, बैकलिंक्स जो बनाते हैं उसकी बात करें, तो इस पे डिपेंड करता है कि कितना पॉपुलर, कितना अथॉरिटेटिव आपका पेज है। जितना पॉपुलर होगा उतना ही गूगल का क्रॉलर आपके वेब पेजेज पे, आपके वेबसाइट पे क्रॉल करने के लिए आएगा। आपके वेब पेजेज जितना फ्रिक्वेंटली अपडेट भी होते रहेंगे, जितना कंटेंट या जितनी कंटेंट आपकी वेबसाइट पे ऐड होते रहेंगे, उतना ही फ्रिक्वेंटली गूगल का क्रॉलर आपके वेबसाइट पे आएगा। यानी क्रॉलर का डिमांड हाई होता है। और हाई कैसे करना है ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना अपने वेबसाइट की अथॉरिटी बढ़ाते जाते हैं, आप कितना कंटेंट को अपडेट कर रहे हैं, आप कितने पेजेज ऐड कर रहे हैं, इन सारे चीज़ों के वजह से क्रॉल का डिमांड बढ़ता है। Now CrawlRateLimit. Crawl, uh, CrawlRateLimit is how much crawling your website can support. Website have a certain amount of crawling they can take before having issues with stability of the server like slowdown or error. So ये जस्ट मैंने अभी डिस्कस किया कि यदि आपके वेबसाइट का सर्वर स्लो डाउन या बिल्कुल नहीं चलेगा तो वहाँ पर क्रॉलर का टाइम जो होगा वो कम हो जाता है। हाँ, नेक्स्ट टाइम डेफिनेटली वो आएगा और आपका सर्वर यदि सही रिस्पॉन्स करता है तो वहाँ पर क्रॉलर का रेट फिर से टाइम लिमिट बढ़ जाता है। आपको क्रॉलर का डिटेल देखना है, इनसाइट देखना है कि आपके वेबसाइट पे कितना क्रॉलर आता है, कितना विजिट करता है, कितना रिक्वेस्ट आता है, तो इसके लिए आप सिंपली क्रॉलर का आप पूरा डिटेल आप अपने गूगल सर्च कंसोल में जा सकते हैं और गूगल सर्च कंसोल में सेटिंग्स में जाना है।
सेटिंग्स के अंदर एक क्रॉल स्टेट्स होता है, इसमें ओपन रिपोर्ट पे जाना है। ओपन रिपोर्ट्स पे आप जाएंगे तो यहाँ पे सारे डिटेल्स ये पूरा आपको दिखा देता है। लाइक यहाँ पे टोटल क्रॉल रिक्वेस्ट कितना हुआ, कितने आए, डेट वाइज भी देखना है, लाइक किस डेट को कितने क्रॉल रिक्वेस्ट आए। दूसरा ये देखना है कि कितने टोटल डाउनलोड साइज, मतलब वो बॉट ने, वो क्रॉलर ने कितना साइज डाउनलोड किया सर्वर से, और एवरेज रिस्पॉन्स टाइम मिली सेकेंड में कितना रहा जब वो डाउनलोड करता है सर्वर से। तो ये चीज़ यहाँ से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट वन is, ये कहाँ पे सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होता है, कहाँ पे आपको Crawl Budget को लेकर के कंसर्न होना चाहिए। Crawl Budget यदि आपकी website suppose that 10, 20, 50, 100 pages के हैं तो यहाँ पे इतना मैटर नहीं करता है, यहाँ पे आपको इतना कंसर्न नहीं होना है, क्योंकि इतने के लिए Crawl Budget इजीली मतलब आता है और वो उतने timeframe में वो क्रॉल करके चला जाता है। लेकिन आप सोचो, जब हम लोग बात करते हैं किसी भी ई कॉमर्स वेबसाइट की, जब ई कॉमर्स वेबसाइट की बात होती है तो वहाँ पर होते हैं 10,000 pages, 50,000 pages, more than 1 lakh. तो वहाँ पर डेफिनेटली इशू आता है कि जब क्रॉलर यहाँ पे आता है और क्रॉल करना शुरू करता है, मतलब 1 पेजेस 2 पेजेस एक ही साथ सपोज that 100 pages को कर रहा होता है, और यहाँ पर इशू आने के चांसेस हो सकते हैं कि सर्वर से उसको रिस्पॉन्स सही न मिले, तो यहाँ पर ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो जब भी कभी लार्ज वेबसाइट होती है वहाँ पर इशू आता है। दूसरा, added a new section to your site with 100 of pages। वही बात है कि मतलब यदि आपकी वेबसाइट में बहुत सारे पेजेस एक ही साथ ऐड हो जाते हैं तो वहाँ पर भी मतलब वहाँ पर हमें कंसर्न ये नहीं कह रहे कि इशू आता है, ऐसा नहीं है कि हमेशा Googlebot या कोई भी बॉट ये तो चाहता ही है कि आपका कंटेंट मतलब जितना अपडेट हो, जितना बड़ा हो, तो वहाँ से कंटेंट को वो गूगल भी चाहता है कि उसको फ्रेश न्यू यूनिक कंटेंट चाहिए, और वो हर एक वेबसाइट पे जाना चाहता है जहाँ से उसको कंटेंट मिल जाए और वो पब्लिश कर दे लोगों के लिए। तो इस तरीके से जब बड़ी साइट होती है तो वहाँ पे हमें कंसर्न होना चाहिए, बट छोटी वेबसाइट्स के लिए 10, 50, 20, 100 पेजेस के लिए ज़्यादा कंसर्न नहीं होना चाहिए। अब आती है बात कि how to optimize crawl budget. हम लोग कैसे optimize, optimize in the sense crawl budget को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इसका यूटिलाइजेशन कर लें, क्योंकि वो तो बहुत कम टाइम के लिए आएगा, एक सेट गिवन अप टाइम के लिए आएगा, तो उतने टाइम को हमें कैसे यूटिलाइज कर लेना है ये हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। यानी एक एक छोटी छोटी चीज़ों को जहाँ पे कि Crawl Budget को हम लोग बचा सकते हैं, उसके टाइम को बचा सकते हैं, उसको ध्यान देने की ज़रूरत होती है। First thing is improve site SiteSpeed means hosting को आपको ध्यान रखना है, उसके सर्वर को आपको होस्टिंग के सर्वर को हमेशा वॉच करते रहना है कि उसकी साइट की स्पीड कम नहीं होनी चाहिए। Next one is robots dot T X T. Robots dot T X T session में हम लोगों ने पूरा डिटेल में डिस्कस किया था कि RobotsTxt के अंदर उस सारे पेजेज को हमें मतलब डिसअलाउ कर देना चाहिए जिन पेजेज की ज़रूरत ही नहीं है, लाइक लॉगिन, पासवर्ड। हम लोग यदि ई कॉमर्स की बात करें तो add to cart, sorting by popularity, sorting by pricing, ये सारे ऐसे पेजेज होते हैं जिनकी ज़रूरत ही नहीं होती है। तो वो RobotsTxt को बहुत सही से मैनेज करने की ज़रूरत होती है जब लार्जर वेबसाइट होती है। Next one is site map. Site map के अंदर में हम लोग जब RobotsTxt बनाते हैं तो उसमें नीचे Sitemap भी मेंशन करते हैं, या Sitemap जब आप बनाते हैं, Sitemap की फाइल जब बनाते हैं तो Sitemap में भी यू आर एल्स जित, जितने होते हैं उनको जितने भी इम्पॉर्टेंट यू आर एल्स है उनको यहाँ पर मेंशन करना चाहिए Sitemap के अंदर। इससे बेनिफिट ये हो जाता है कि जब बॉट जाता है तो सबसे पहले उस Sitemap को चेक करता है और सारे इंपॉर्टेंट पेजेस को क्रॉल कर लेता है। नेक्स्ट वन is, यदि आप चाह रहे हैं कि क्रॉलर का डिमांड, मतलब क्रॉलर या बॉट का CrawlDemand बढ़ाने के लिए, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप क्वालिटी कंटेंट हमेशा राइट करें और फ्रेश कंटेंट मीन्स हमेशा कंटेंट को अपडेट करते रहें, कभी उसका स्टैटिक्स या डेटा कोई जो आप यूज़ कर रहे हो वो गलत ना हो। Internal linking fix broken links, ये बहुत बड़ा इशू हो जाता है कि मतलब आपके वेबसाइट में बहुत सारे पेजेज बने हुए हैं। सपोज that आपके ये वेबसाइट है, इसमें बहुत सारे यहाँ पे पेजेज आपने बना रखे हैं और इसमें इन सारे पेजेज में इंटरनल लिंकिंग और एक्सटर्नल लिंकिंग बनी हुई है, लेकिन इसमें कोई ब्रोकन लिंक भी है, पहले बना हुआ था इंटरनल लिंकिंग और बाद में वो ब्रोकन लिंक हो गया। तो आप सोचो इसमें कर क्या रहे हो, ये क्या होगा जब गूगल का बॉट आएगा तो यहाँ पर जाएगा और फिर जो यहाँ पर लिंक आपने दिया होगा उस लिंक के थ्रू वो आगे जाने की कोशिश करेगा, लेकिन वो ब्रोकन लिंक होगा। तो यहाँ पर आप Crawl Budget को हैम्पर कर रहे हो, अपने मतलब Crawl Budget के टाइम को हैम्पर कर रहे हो, जो कि ये इशू होगा। तो हमेशा ब्रोकन लिंक को आपको फिक्स करना चाहिए जिससे कि Crawl Budget का टाइम आप सेव कर सकते हैं। Flat website structure, flat website structure का मतलब होता है लाइक इसको फोर क्लिक्स भी बोलते हैं। Four clicks in the sense like ये आपकी वेबसाइट है, यहाँ पर सपोज that ये होम पेजेज हो गए उसके नीचे ये सारी मतलब जो भी कैटेगरी बनाए हैं, फिर यहाँ पर आपने कुछ कैटेगरीज बना दी, यहाँ पर आपके पेजेज होंगे, इसके नीचे फिर यहाँ पर और भी पेजेज होंगे, और फिर यहाँ पे भी सपोज that आपके पेजेज बने हुए हैं। तो that means कि फोर क्लिक्स मीन्स यहाँ से और लास्ट तक जाने में यदि four clicks like one click, two click, three click and a first one four click, तो जब यहाँ से यहाँ तक आने में यदि फोर क्लिक में पहुंच जाते हैं that is acceptable. इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा लेयर्स में नहीं जाना चाहिए, आपको वेबसाइट बनाना चाहिए। टू या थ्री लेयर्स तक तो सही होता है, उससे ज़्यादा लेयर्स में आप जाते हैं तो वहाँ पे क्रॉलिंग इंडेक्सिंग में टाइम लगता है या यहाँ पर टाइम हैम्पर करता है। तो ये और दूसरा चीज़ हमेशा ध्यान रखना चाहिए, जो आपके इंपॉर्टेंट पेजेज होते हैं वो टॉप में ही होने चाहिए, उनको बहुत ज़्यादा लेयर्स में ले जाकर करके नहीं बना देना चाहिए। तो हमेशा फ्लैट वेबसाइट स्ट्रक्चर जो होता है वो ज़्यादा Crawl Budget के लिए बेनिफिशियल होता है। Avoid orphan pages. Orphan pages means जिस कोई आपने एक पेज बनाया है जिसका किसी से लिंकिंग ही नहीं है, ना तो इंटरनल लिंकिंग, ना एक्सटर्नल लिंकिंग, ना बैकलिंक बने हुए हैं, कोई भी लिंक नहीं है, तो उसे बोलते हैं ऑर्फन पेजेज। तो ऐसे पेजेज आप बना रखें तो वहाँ पे भी Crawl Budget को इशू होता है वहाँ तक पहुँचने में। लिमिट DuplicateContent, ऐसा भी होता है कि आप एक ही कंटेंट को दूसरे दूसरे पेजेज में सेम ही कंटेंट को या उसी से रिलेटेड कंटेंट को बस कॉपी पेस्ट है या उसी से रिलेटेड है, तो इसको भी Googlebot रिकॉग्नाइज कर लेता है, और यदि रिकॉग्नाइज कर लेता है तो ये नहीं कि वो दोनों पेजेज को वहाँ पर क्रॉल और इंडेक्स कर देगा, बल्कि ये इसके वजह से उसका Crawl Budget का टाइम हैम्पर होगा। फिक्स रीडायरेक्ट रीडायरेक्टेड लिंक्स, इसका मतलब क्या होता है? रीडायरेक्टेड लिंक्स होता क्या है कि जब आप के कोई भी पेजेज होते हैं जिसको आप रीडायरेक्ट करते हैं, रीडायरेक्ट मतलब क्या होता है, जैसे कि आपका पेज पहले से बना हुआ है और उसको अब किसी दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट करते हैं, यहाँ से इस पेज पे आपने रीडायरेक्ट कर दिया, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि फिर यहाँ से इसको इस पे रीडायरेक्ट, फिर यहाँ से इसको इस पे रीडायरेक्ट। तो होगा क्या, जब क्रॉलर आएगा विजिट करने के लिए तो पहले इस पे आया क्रॉल करने, फिर ये देखा कि रीडायरेक्ट होके इस पेज पे आया तो फिर इस पे जाएगा, फिर इस पे जाएगा, फिर इस पे जाएगा। तो इस तरीके से ये रिकमेंडेड नहीं होता है और Crawl Budget के भी टाइम को क्रॉलर को भी हैम्पर करता है, तो ये ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है। इसको एक ही बार में आपको यदि करना है तो यहाँ से यहाँ रीडायरेक्ट कीजिए, ऐसे लेयर्स में रीडायरेक्शन नहीं होना चाहिए। Don't block unnecessary API और जावा स्क्रिप्ट, ऐसा ना हो कि जो कि किसी भी पेज पे सपोज that आपने एपीआई यूज़ किया है या जावा स्क्रिप्ट यूज़ किया हुआ है और उसी पेज को आपने ब्लॉक कर रखा है RobotsTxt में, तो क्या होगा, इस इसकी एपीआई की या इस जावा स्क्रिप्ट की हो सकता है कि क्रॉलर को ज़रूरत पड़ रही हो किसी दूसरे पेजेस को क्रॉल करने में या यहीं पे कोई लिंक हो उससे रिलेशन हो, तो ऐसा बिल्कुल ब्लॉक नहीं होना चाहिए जो कि वो नेसेसरी हो। तो ये आपको ध्यान रखना होता है। Take care of URL parameters. जैसे जब हम लोग ई कॉमर्स की डिस्कशन कर रहे थे ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए RobotsTxt, तो वहाँ पर आपने देखा था इस टाइप के पैरामीटर्स बन जाते हैं। जब हम लोग सॉर्टिंग करते हैं, लाइक कोई भी प्रोडक्ट है उसकी सॉर्टिंग करते हैं पॉपुलैरिटी वाइज या प्राइस वाइज, या किसी पेज पे इंटरनल सर्च लगाते हैं, तो इस टाइप के पैरामीटर्स क्रिएट हो जाते हैं जिनकी क्रॉलिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इनको भी हम लोगों ने RobotsTxt में डिसअलाउ किया हुआ था। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि ऐसे पेजेस को डिसअलाउ कर दें सो that कि Crawl Budget की टाइम को हम लोग सेव कर लें। What won't work means small changes to the site. Actually में कुछ लोग बहुत ज़्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश करते हैं और सोचते हैं कि उनकी वेबसाइट पे सपोज that ये उनका वेब पेज है, उसमें यहाँ पर बहुत सारे कंटेंट रिटर्न है और वो बीच में गए, बस जैसे कोई कॉमा है उसको हटा दिए या फुल स्टॉप लगा हुआ है या एक इंटर मार दिए और सोचेंगे कि फिर से इस पे क्रॉलर आ जाएगा क्रॉल करने के लिए, क्योंकि इसको समझ जाएगा कि मॉडिफाइड है, तो ये चीज़ नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं करना है। इसको आप करते भी हैं तो इसका कोई भी बेनिफिट नहीं होता है। क्रॉलर गूगल का बॉट इतना स्मार्ट, इतना स्मार्ट उसे बना दिया है गूगल ने कि वो आएगा भी तो इसको क्रॉल नहीं करेगा, वो समझ जाता है कि ये माइनर अपडेट, अपडेशन है जिसका कोई मीनिंग नहीं बनता है। Second one, removing third party script. Third party script don't count against your crawl budget. तो मतलब जो कोई भी थर्ड पार्टी यदि आपने स्क्रिप्ट अपने वेबसाइट पे राइट किया हुआ है तो और उसको रिमूव करने से आप सोच रहे हैं कि कुछ ऐसा हो जाता है, तो उसका भी कोई इससे Crawl Budget का कोई रिलेशन नहीं होता है। तो I hope आपको एक क्लियर हो गया होगा कि Crawl Budget क्या होता है, Crawl Budget को कैसे Optimize कर सकते हैं। एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, सपोज that कि आपको आपके वेबसाइट पे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आने लगी और इतना रिक्वेस्ट आ रहे है कि आपके सर्वर को मतलब रिस्पांस जो है बहुत स्लो हो जाता है। तो इसको आप चाह रहे हैं कि ये चाहते हैं, जनरली तो यही होता है कि आप चाहते हैं कि क्रॉलर आए, ज़्यादा से ज़्यादा आए और आपके वेबसाइट पे विजिट करे, क्रॉल करे और इंडेक्स करे। लेकिन क्या कभी भी ऐसी सिचुएशन आ सकती है कि क्रॉलर को आप चाहें कि मतलब वो थोड़ा वेट करे या रुक करके आए? तो इसके लिए ऐसा सिचुएशन आ सकता है, तब आता है जबकि सपोज that आपकी बड़ी वेबसाइट है, उसमें रिक्वेस्ट भी बहुत सारे आ रहे हैं, मतलब यूज़र के रिक्वेस्ट भी बहुत सारे आ रहे हैं और बॉट के भी बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे हैं, और उसकी वजह से आपका सर्वर का मतलब स्पीड हैम्पर हो रहा है, स्लो हो रहा है। तो उसके लिए आप गूगल ने गूगल सर्च कंसोल में एक ऑप्शन दिया हुआ है जहां पे जाकर उसकी लिमिट को सेट कर सकते हैं। लेकिन मैं करने से पहले, दिखाने से पहले आप लोगों को क्लियर कर देता हूं कि ये आपको जनरली नहीं करना चाहिए, ये रिकमेंडेड नहीं है, गूगल भी इसको रिकमेंड नहीं करता है, बट आपकी बहुत बड़ी वेबसाइट है और करना है तो इस तरीके से कर सकते हैं। सिंपली आप गूगल में जाके क्रॉल रेट सेटिंग्स ये डाल दीजिए, सर्च पे क्लिक कीजिए और ये आपको फर्स्ट जो आता है इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको क्रॉल रेट सेटिंग पेजेज आ जाता है, इस पे आपको क्लिक करना है। ये आपका गूगल सर्च कंसोल में खोल देगा ये पेज, क्योंकि गूगल सर्च कंसोल में जा कर के देखेंगे तो बहुत लोगों में ये ऑप्शन नहीं दिखाता है, किसी किसी में दिखाता है बट बहुत सारे लोगों में नहीं दिखाता है। तो यदि नहीं दिखाता है तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पर ये देखिए आप साफ साफ लिख रहा है कि मतलब let Google optimize for my site recommended, इसको ये बोलता है नहीं करना चाहिए, लेकिन आपको करना है तो यहाँ पे जा सकते हैं और यहाँ से आप टाइम सेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे टाइम सेट हो रहा है, तो जितना आपको स्लो करना है उतना कर सकते हैं। लेकिन एक बार बार बोलता है don't limit crawl rate unless Google is slowing down your server, तो ये रिकमेंडेड नहीं होता है बट आप कर सकते हैं। तो आई होप आज आपको पूरा क्लियर हो गया होगा Crawl Budget क्या होता है, इसको Optimize कर, कैसे करते हैं, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए Crawl Budget में। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे SEO कोर्स के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thank you, thanks for watching.